pm kisan samman nidhi yojana में नए आवेदन को लेकर सीएससी ने दो दिन पहले घोषणा की थी कि आप सीएससी के माध्यम से नए आवेदन कर सकते हैं। अगर आप एक नए किसान हैं तो इस योजना में जुड़ सकते हैं। आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, वो दो एमबी से कम के साइज़ के होने चाहिए। और पीएम किसान योजना में ऑनलाइन आवेदन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पर दो दिन पहले है वो सीएससी ने घोषणा की थी और अभी आप देख सकते हैं पीएम किसान योजना में सीएससी के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट भी हो चुके हैं। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप आपको किस तरह से ऑनलाइन आवेदन करना है सीएससी के माध्यम से वो आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम आ चुके हैं पीएम किसान योजना की आधिकारिक वेबसाइट के अंदर। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर आने के बाद आपको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सीएससी के माध्यम से आपको एक ऑप्शन दिया जाता है, थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। अगर आप लैपटॉप का यूज कर रहे हैं तो आपको ऊपर ऊपर सीएससी लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने सीएससी का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जैसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर एक नया लिंक ऐड किया गया है सीएससी का। इतने दिन सीएससी लॉगिन नहीं हो पा रहा था। अब यहाँ पर X link PM Kisan G O V dot in C S C का नया लिंक है वो आ चुका है। अब यहाँ पर आप सभी काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट किया गया है। तो यहाँ पर आपको फार्मर रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसा कि यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आप जिस भी किसान का आवेदन कर रहे हैं उसका पहले आपको चेक करना होगा कि आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है या फिर नहीं है। अभी यहाँ पर जिन किसान भाई का आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उन किसान भाइयों को आवेदन करने में बहुत ही सरलता हो रही है। तो यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना होगा जिस भी किसान का आप आवेदन कर रहे हैं। आधार नंबर डालने के बाद आपको सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर डालने का बोल रहा है, तो यहाँ पर किसान के मोबाइल नंबर डाल लीजिए। मोबाइल नंबर डाल लेने के बाद आपको यहाँ पर गेट मोबाइल ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपकी रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी प्राप्त होगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं OTP has been sent your register mobile number. यहाँ पर ओटीपी है आपके मोबाइल में भेज दिया गया है। तो ओटीपी हम यहाँ पर डाल लेते हैं। जो ओटीपी का हमें ऑप्शन दिया गया है इंटर मोबाइल ओटीपी। तो ओटीपी डालने के बाद आपको फिर से सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। तो अब आप जैसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो चार ऑप्शन आपके सामने ओपन हो चुके हैं। अब चार ऑप्शन से आप पीएम किसान योजना में ऑनलाइन आवेदन करने से पहले फिंगर किसान के कैप्चर करवा सकते हैं। तो पहला यहाँ पर capture for e K Y C, capture for e K Y C by more for device, capture for Mantra और मंत्रा I R S V two, यानी आप जो आंखों का स्कैन होता है वो भी करवा सकते हैं और मंत्रा से आप फिंगर लगवा सकते हैं, मोरफो से फिंगर लगवा सकते हैं। और ऊपर से वाला मुझे लगता है कि वो स्टार्टिंग का हो सकता है, हालांकि इसी का वो ट्राई नहीं किया गया है। आपने इतना प्रोसेस मेरे मोबाइल से देख लिया, लेकिन यहाँ पर मोबाइल में क्या है कि फिंगर मशीन ऐड करने में बहुत सारी समस्याएं आ जाती है। तो अब मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर ले चलता हूँ, वहाँ पर फिंगर कैप्चर करवाता हूँ किसान के और ऑनलाइन आवेदन का आगे का प्रोसेस हम देखते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर capture for e K Y C by more for device वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। मेरी सभी डिटेल सही है और मेरे पास मोर फॉर डिवाइस अवेलेबल है, तो यहाँ पर जो मैं जैसे ही क्लिक कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर फिंगर मशीन की जो लाइट है वो जलेगी, फिंगर रखना होगा और उसके बाद कुछ ही देर में दो या तीन सेकंड में कैप्चर फॉर सक्सेसफुल का एरर ऊपर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का आ चुका है। यहाँ पर आपको ओके करना होगा, कैप्चर सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का सबमिट बटन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद आपके pm kisan yojana का ऑनलाइन फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी प्रकार की डिटेल आपको डालनी होगी, जैसे state, district, sub district, block, village और फार्मर की जो पर्सनल डिटेल है वो भी डालनी होगी। हालांकि ये पहले की तरह फॉर्म नहीं है, इसमें थोड़े कुछ चेंज भी हो चुके हैं, तो वो भी आपको ध्यान में रखना होगा। यहाँ पर नॉर्मल डिटेल जो आधार कार्ड में होती है वो यहाँ पर डालनी होगी। जो मोटा मोटी डिटेल है वो आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप जैसे ही फॉर्म को नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो अब यहाँ पर आपको ज़मीन की डिटेल डालनी होगी। तो यहाँ पर आपको अपना खाता नंबर डालना होगा, खसरा नंबर डालना होगा, आपकी ज़मीन कितने एरिया में है, हेक्टेयर हेक्टेयर में आपको बताना होगा। फिर यहाँ पर जो नए ऑप्शन जोड़े गए लैंड ट्रांसफ़र स्टेटस, यहाँ पर भी आपको अपनी डिटेल का ब्यौरा देना होगा। तो यहाँ पर आप पहले की ज़मीन है या फिर बाद की ज़मीन है दो हज़ार उन्नीस के, तो वो यहाँ पर यूज़ करना होगा। जो आपके खतौनी में या फिर आप राजस्थान से हैं तो आपको जमाबंदी में मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको लैंड डेट वेस्टिंग डालना होगा, आपकी खतौनी या फिर उसमें डेट मिल जाएगी, आपके नाम ज़मीन कब ट्रांसफ़र हुई है। अब यहाँ पर आपको लैंड ट्रांसफ़र स्टेटस डिटेल में भी डालना होगा, जैसा कि यहाँ पर आप क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो इस तरह से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आप चूज कर लीजिए। आपको वैसे तो खतौनी में मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको खुद को चूज करना होता है कि आपको ज़मीन कैसे मिली है। जैसा कि अगर आपके पति की डेथ होगी उसके बाद मिली है, डेथ फॉर फादर यानी पिता की डेथ के बाद ज़मीन मिली है, या फिर आपने ज़मीन कहीं गिफ्ट से मिली है, या फिर आप ज़मीन परचेज की है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, उनमें से आप चूज़ कर लीजिए जो भी आपकी ज़मीन का ज़रिया है। उसके बाद आपको डेट डालनी होगी और नीचे की तरफ आओगे तो अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, तो डॉक्यूमेंट्स में आपको लैंड, आधार, बैंक पासबुक, तीन डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे। सीएससी ने दो दिन पहले ही ट्वीट करके जानकारी दी दी थी कि डॉक्यूमेंट सिर्फ दो एम बी से कम के होने चाहिए और दो एम बी के कम के डॉक्यूमेंट आप फाइल बनाकर रख लें, पीडीएफ बनाकर है वो यहाँ पर अपलोड कर दें और यहाँ पर आपको फॉर्म को सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपके सामने आपको फॉर्म का रजिस्ट्रेशन नंबर आपके सामने आ जाएंगे, तो उन रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको डाउनलोड कर लेना या फिर स्क्रीनशॉट ले लेना है। रजिस्ट्रेशन नंबर आपके बहुत ही काम आने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद आपको फिर से सीएससी लॉगिन वाले ऑप्शन पर आना है। यहाँ पर अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो मैक पेमेंट पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर जितना भी पेमेंट है वो यहाँ पर आपको काट देना है। उसके बाद यहाँ पर स्टेटस भी चेक कर सकते हैं फार्मर रजिस्ट्रेशन का, आपको कितना pm kisan yojana के जो फॉर्म है वो कहाँ तक पहुँचा है। यहाँ पर आपको सभी डिटेल है मिल जाती है। यहाँ पर अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, स्टेटस ऑफ रजिस्टर फार्मर। उसके बाद यहाँ पर आपको रसीद डाउनलोड करके अगर किसी दूसरे का आवेदन कर रहे हैं तो उसको किसान को रसीद है वो प्रिंटर से निकाल कर दे दीजिए। तो यहाँ पर आपको इस तरह से रसीद दिखाई देने वाली है। आप जैसे सीएससी का पेमेंट कर देते हैं पेमेंट करने के बाद इस तरह से रसीद आएगी, इसे आप किसान को देनी पड़ेगी। तो ये रसीद किसान को प्रिंट करके दे दीजिए। आपका ऑनलाइन फॉर्म जमा कराने का काम है वो कंप्लीट हो चुका है pm kisan samman nidhi yojana में। अब आपका कुछ ही दिनों में आपका फॉर्म आपके तहसील में, ज़िले में, राज्य सरकार के पास जाएगा, अप्रूव होगा। अगर आप उससे पहले चाहते हैं कि जल्दी अप्रूव हो तो आप अपने डॉक्यूमेंट लेकर फिजिकली तौर पर है वो अपने तहसील के अधिकारियों के पास जाएं और अधिकारियों के पास जाने के बाद उनसे मिलें कि हमने ऑनलाइन फॉर्म करा दिया है, आप जल्द से जल्द हमारे फॉर्म को है अप्रूव करवाएं, तो वो अप्रूव भी करवा सकते हैं। हालांकि आपका काम ऑनलाइन कराने का है तो आप ऑनलाइन करा के छोड़ दीजिए। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद किसान भाई, मिलते हैं अगले वीडियो में।